हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं चेक बाउंस के केस के पांच महत्वपूर्ण पायदान हैं, यानी कि स्टेप्स। और ये पायदान शुरू होते हैं केस फाइल करने से पहले, यानी कि कंप्लेंट section 138 की जब हम फाइल करते हैं तो उससे पहले पांच तरह की जर्नी होती है जो आकर जो है कंप्लेंट पे ख़त्म होती है। तो दोस्तों 138 पर मैंने पहले भी बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं और कई वीडियोस आपके जो है सहयोग से, आपके प्यार से वायरल हो रही हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो पांच पायदान है चेक बाउंस के केस के कंप्लेंट फाइल करने तक वो क्या है और उसके बाद आपको कंप्लेंट कैसे फाइल करनी है, उनमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं। दोस्तों ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन का बटन भी हम दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको उसी वक्त मिलते रहे। तो दोस्तों माननीय सुप्रीम कोर्ट ने Dashrath Roop Singh Rathore versus state of Maharashtra, ये 2014 का केस है। इस केस को डील करते हुए माननीय सुप्रीम कोर्ट ने ये पांच स्टेप निर्धारित किए थे 138 की कंप्लेंट के संबंध में। तो दोस्तों इसमें सबसे पहला पॉइंट है कि ड्राइंग ऑफ the cheque, यानी कि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को चेक इशू करता है किसी लीगल लायबिलिटी के चलते या कोई ऋण के चलते, किसी और लेन देन के चलते, और जो है वो अपनी चेकबुक में से वो चेक निकाल कर ड्रॉ ड्रॉई को देता है, यानी कि जो हो होल्डर है उसको देता है। और ये जो है जब चेक हैंड ओवर करता है तभी से वो लायबिलिटी शुरू हो जाती है। तो दोस्तों इसमें दूसरा पॉइंट है presentation of the cheque to the bank. जिस व्यक्ति को चेक दिया, चाहे वो कितनी अमाउंट का हो, आ, तो उस व्यक्ति ने वो चेक बैंक में लगाया, यानी कि प्रेजेंट किया, जहां से वो बाउंस हो गया। तो दोस्तों इसमें तीसरा पॉइंट है returning of the cheque unpaid by the drawer bank, drawee bank, यानी कि जो चेक दिया गया था वो प्रेजेंटेशन के बाद वो उस अकाउंट में बाउंस हो गया, यानी कि सफिशिएंट अमाउंट जो है अकाउंट में नहीं था जिसकी वजह से वो बाउंस हो गया। तो यहाँ पर जो है 138 की लायबिलिटी, 138 की प्रजम्पशन जो है वो अब बन जाती है। चौथा पॉइंट है दोस्तों giving notice to In writing to the drawer of the cheque demanding payment of the cheque amount. और फिर चौथा इसमें पॉइंट बहुत ही महत्वपूर्ण है कि जो है चेक बाउंस हो गया, चेक बाउंस होने के बाद क्या करें, जो होल्डर है यानी कि ड्रॉर है उसको एक legal notice भेजा जाता है और उस legal notice में ये इंटीमेशन दी जाती है कि आपका चेक दिया हुआ चेक बाउंस हो चुका है और इसलिए आप ये राशि जो है तुरंत इसका कैश में भुगतान करें ताकि ये जो है एक लायबिलिटी जो है कोर्ट में साबित ना हो। और इसमें दोस्तों पांचवा पॉइंट है कि failure of the drawer to make payment within 15 days of the receipt of the notice. और फिर जो है पांचवी बात आती है कि ड्रॉर ने 15 दिन के legal notice के पीरियड में कोई भी पेमेंट वापस नहीं की। ये पांचों इंग्रेडिएंट जो है दोस्तों ये section 138 को कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, यानी कि एक बहुत ही असेंशियल इंग्रेडिएंट है ये section 138 के तहत। और फिर उसके बाद छठा पॉइंट आता है कि complaint under section 138 of N I act, यानी कि जो है ये पांचों जब चीज़ें हो जाती हैं तो अंत में उस व्यक्ति के पास कोई विकल्प नहीं होता जिसे चेक दिया होता है और फिर वो कोर्ट में एक क्रिमिनल कंप्लेंट फाइल करता है under section 138 of the negotiable instrument act. Complaint file करने से पहले ये पांचों इंग्रेडिएंट सेटिस्फाई होने चाहिए, यानी कि इनका एक चेन बनना चाहिए कि सबसे पहले चेक दिया, फिर दूसरे व्यक्ति ने वो बैंक में चेक लगाया, वहाँ से पेमेंट नहीं हुई, रिटर्न हो गया, चेक बाउंस हो गया, आ, तो जो है ड्रॉर ने एक legal notice भेजा, legal notice में पंद्रह दिन का समय दिया, लेकिन पंद्रह दिन में भी उस व्यक्ति ने पेमेंट नहीं दी, तो अंत में फिर जो है कंप्लेंट फाइल की जाती है cheque bounce case की। तो दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा कि जब आप cheque bounce का केस फाइल करते हैं कोर्ट में तो आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगाने ज़रूरी हैं ताकि आपका जो केस है वो फुल प्रूफ बने, रिलायबल बने, ट्रस्टवर्दी बने और जो है आपको उसकी पेमेंट मिले। जो कंप्लेनेंट्स हैं उनकी तरफ से उनके एडवोकेट कंप्लेंट फाइल करते हैं, लेकिन अगर मेरी, मेरी वीडियो कोई एडवोकेट्स देख रहे हैं तो तब उनके लिए भी ये जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स कंप्लेंट के साथ लगाने ज़रूरी हैं। नंबर वन पे दोस्तों कंप्लेंट, यानी कि 138 की जो कंप्लेंट है वो सबसे ऊपर रखनी है। सेकंड नंबर पे एफिडेविट, वो उसके साथ लगा होता है, उसको हम एग्जिबिट करते हैं C W one oblique A.
उसके बाद तीसरा जो है पॉइंट लिस्ट ऑफ विटनेसेस, जो कंप्लेनेंट है वो किन किन गवाहों को की गवाही करवाना चाहता है उनकी लिस्ट साथ में लगानी है। उसके बाद पावर ऑफ अटॉर्नी एडवोकेट की तरफ से लगेगी वो कि कौन वकील जो है ये इस केस में नियुक्त हुए हैं और वो इस केस को लड़ेंगे। दोस्तों, इसमें पांचवा पॉइंट है पत्र सूची। ये एक ब्लैंक फॉर्म होता है जो कोर्ट में मिलता है, यानी कि इसमें इसको पत्र सूची बोला जाता है। इसमें सभी डॉक्यूमेंट्स का ब्यौरा होता है कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स कंप्लेंट के साथ लगाए गए हैं। पत्र सूची के बाद जो है लैमिनेटेड चेक, यानी कि जो, जो चेक बाउंस हुआ है वो उसको लैमिनेशन करके उसकी कॉपी करा के तो तब जो है वो ओरिजिनल में साथ में लगाया जाना ज़रूरी है। और ये जो है सी वन बनता है ये एग्जिबिट कंप्लेनेंट की तरफ से। उसके बाद जो है बैंक एंडोर्समेंट, जो बैंक ने चेक बाउंस की एंडोर्समेंट भेजी है वो आपको जो है लगानी है, ओरिजिनल में आप लगा सकते हैं। इसको एग्जिबिट सी टू कहा जाता है। और फिर legal notice, जो आपने पंद्रह दिन का समय देते हुए legal notice भेजा था उसकी कॉपी आपको लगानी ज़रूरी है। इसको एग्जिबिट सी थ्री बोलेंगे। उसके बाद आप पोस्टल रिसीट, यानी कि आपने स्पीड पोस्ट से भेजा तो उसकी रिसीट भी जो है कोर्ट में पेश की जानी चाहिए, तो इसको हम एग्जिबिट सी फोर बोलेंगे। और जो है आखिर में एनवेलप होता है, क्योंकि अगर जो जो अक्यूज्ड है वो उस जुरिस्डिक्शन से बाहर रहता है तो एक एनवेलप भी कोर्ट में देना होता है स्टैम्प्ड, ताकि जो है उसको समन इशू किया जाए। और इसको हम एग्जिबिट सी फाइव कहते हैं। तो दोस्तों ये आपकी कंप्लेंट तैयार हो गई और अब आपको कोर्ट में ये पेश करनी है। उसके बाद से वो प्रोसेस है अक्यूज्ड को समनिंग करने से शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ। Have a very nice day, tata, bye bye, take care.